यहाँ पे जैसा कि अपन ने कहा कि पृथ्वी का अध्ययन क्या कहला रहा है? भूगोल। ठीक है, बात हमारे लिए आई कि ठीक है पृथ्वी का अध्ययन भूगोल है, तो सबसे पहली बात पृथ्वी क्या है? तो क्या है पृथ्वी? एक शब्द का आंसर आपने दिया, पृथ्वी क्या है? एक ग्रह है, प्लानेट है। इसमें कुछ लिखने की जरूरत नहीं, बस थोड़ी समझने की बात है। <clears throat> पृथ्वी ग्रह है तो ग्रह क्या होते हैं? जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाए, यानी ऐसे आकाशीय पिंड जिनमें और भी बहुत सारी विशेषताएं, लेकिन पहली प्रमुख विशेष बात क्या है कि वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाए। ठीक है, तो पृथ्वी ग्रह के अंदर शामिल है और ऐसा ग्रह है जिसके ऊपर, एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसके ऊपर जीवन विद्यमान है। दूसरी बात कि पृथ्वी ग्रह है और ग्रह वे आकाशीय पिंड हैं जो किसके चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं? सूर्य के चारों। सूर्य के लिए अभी अभी आपने बोला था कि सूर्य क्या है? तारा, स्टार। तो सूर्य एक तारा है। ठीक है, तारे क्या हैं? जिनका अपना स्वयं का प्रकाश हो, यानी स्वयं की ऊर्जा। जितने भी जो तारे हैं ना, वो समस्त तारे समूह में रहते हैं। इन तारों के समूह को क्या कहते हैं? तो इन तारों के समूह को कहा जाता है गैलेक्सी। तारों के समूह को क्या कहते हैं? गैलेक्सी। एक जो गैलेक्सी होती है, इस एक गैलेक्सी में लगभग तारों की संख्या मानी गई है दस की घात ग्यारह, है ना। एक गैलेक्सी में तारों की संख्या लगभग कितनी मानी गई है? दस की घात ग्यारह। और गैलेक्सी जो है ना, उन पूरे गैलेक्सी के समूह को क्या कहा गया है? ब्रह्मांड। यानी आज वर्तमान जिस ब्रह्मांड की बात कर रहे हो, उस ब्रह्मांड की अगर आप बात करोगे तो ब्रह्मांड का सबसे प्रमुख जो भाग है वो कौन है? गैलेक्सी। और इस पूरे ब्रह्मांड के अंदर जो कल्पना करी गई है कुल गैलेक्सीज की, वो भी लगभग कितनी बताई गई है? दस की घात ग्यारह। ठीक है, हालांकि अभी एक बड़े भौतिक विज्ञानी थे जिनका निधन हुआ था, जिन्होंने ब्रह्मांड के बारे में बहुत सारे अध्ययन किए थे, हॉकिंस। उन्होंने लास्ट में एक बात कही थी कि एक से अधिक ब्रह्मांडों की कल्पना करके गए थे वो। अब वो क्या है क्या नहीं है अभी तो कोई ऐसा नहीं है, लेकिन लास्ट टाइम पे उनका एक स्टेटमेंट आया था न्यूज़पेपर में कि ब्रह्मांड एक से अधिक है। अभी अपने एक ब्रह्मांड मान रहे हैं, पूरा समस्त ब्रह्मांड जो है वो किससे बना है? गैलेक्सी से। ब्रह्मांड में गैलेक्सी की संख्या दस की घात ग्यारह।
गैलेक्सी क्या है? तारों का समूह, यानी मुख्य रूप से जो पार्ट है इसमें वो कौन है? तारे। और एक गैलेक्सी में तारे भी कितने? दस की घात ग्यारह। तो इसका मतलब ब्रह्मांड का सबसे मुख्य भाग कौन है? तारे। ठीक, तारे गैसों का पुंज है, गैसों का पुंज है, और इन गैसों के पुंज में जो इन तारों में प्रमुख जो गैस है वो कौन सी है? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जुड़ती है और हीलियम बनती है और ऊर्जा निकलती है। तो इसका मतलब पूरे ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व भी कौन होगा? हाइड्रोजन। देखो जब अपन बात करेंगे आगे तो प्रश्न आता है कि ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व हाइड्रोजन, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व नाइट्रोजन, पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व पृथ्वी की सतह पर क्रस्ट, ऊपरी सतह पर
नाइट्रोजन। ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन, पृथ्वी के आंतरिक भाग में यानी संपूर्ण पृथ्वी के आंतरिक भाग में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व
ऑक्सीजन।
लोहा, फेरस।
ऊपरी सतह।
ठीक है ना। ऊपरी सतह क्रस्ट आ गई और पूरी पृथ्वी के आंतरिक भाग में कौन आ जाएगा? लोहा। ठीक है, उनकी तो बात आगे करेंगे अपन, लेकिन हाल फिलहाल के लिए ये है कि सबसे ज्यादा मात्रा में पूरे ब्रह्मांड में जो तत्व है वो कौन है? हाइड्रोजन। क्यों है? उसका कारण मैंने बता दिया। क्यों? क्योंकि पूरे ब्रह्मांड का मतलब है तारे, तारों का मतलब है हाइड्रोजन। ठीक है ना। अब फिर बात आई कि जिस गैलेक्सी में सूर्य है वो कौन सी गैलेक्सी? मिल्की वे, दुग्ध गंगा जिसको आप बोलते हो। ठीक है, अब इस मिल्की वे में तो कितने तारे होंगे? लगभग दस की घात ग्यारह भाई हर गैलेक्सी में। लेकिन इस गैलेक्सी में जो सूर्य, जो हमारा ग्रह है, जो हमारी पृथ्वी है, उसका सबसे निकटतम तारा कौन है? सूर्य है। पूरी पृथ्वी, सूर्य और पूरा ब्रह्मांड ये कैसे बना था, इसकी जो परिकल्पना सबसे महत्वपूर्ण मानी गई है वो किस थ्योरी ने बताई है? तो बताई है बिग बैंग थ्योरी ने, जिसको अपन महाविस्फोटक सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, महाविस्फोटक सिद्धांत, इसका प्रतिपादन या ये जो थ्योरी थी ये किसने दी थी?
जॉर्ज
जॉर्ज लेमेंटियर ने दी थी ये। हालांकि डायरेक्ट, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये डायरेक्ट आपके नहीं आती सिलेबस में, लेकिन ये है कि हाँ एक शुरुआत, एक बेसिक चीज़ के लिए अपने को पढ़ना पड़ेगा। महाविस्फोटक सिद्धांत जॉर्ज लेमेंटियर ने दिया था और इस जॉर्ज लेमेंटियर ने यह बताया था कि जो ब्रह्मांड है ना, इस ब्रह्मांड का उद्भव लगभग आज से लगभग 13.7 अरब साल पहले माना था। सूर्य का जो उद्भव माना है इसने, वो लगभग 5.5 अरब वर्ष पूर्व माना है और पृथ्वी का जो उद्भव इसने माना है, वो लगभग 4.6 अरब साल पहले माना है। ठीक है। क्या कह रहा है ये जॉर्ज लेमेंटियर कैसे बनी थी? तो उसके लिए इसने क्या बताया कि देखो, पूरा जो ब्रह्मांड था, जब 13.7 अरब वर्ष पहले बना था, उस दौरान ये ब्रह्मांड एक बहुत छोटे से चने के दाने के आकार का था। यानी जो ब्रह्मांड आज इतना विशालकाय, इतना अत्यधिक प्रसारित है, उसका प्रारंभिक स्वरूप किस रूप में था? एक चने के दाने के आकार का था। अभी भी जब ये स्टीफन हॉकिंग्स थे, इन्होंने बार बार यही बात कही थी कि अभी भी ब्रह्मांड का विस्तार जो है वो जारी है, ठीक है ना? तो यहाँ पे प्रारंभिक जो स्थिति बताई वो किस रूप में बताई इन्होंने? एक चने के दाने के आकार का। इन्होंने बताया कि ब्रह्मांड जिन मूल कणों से, जिन फंडामेंटल पार्टिकल्स जिसके द्वारा ब्रह्मांड बना है, उसकी तीन विशेषता बताई इन्होंने। पहला वॉल्यूम, आयतन, दूसरा घनत्व और तीसरा आयतन सॉरी ऊर्जा। ठीक है, यानी जिन मूल कणों से ब्रह्मांड बना है उन मूल कणों में आयतन बहुत कम है, घनत्व बहुत अधिक था, ऊर्जा भी बहुत अधिक थी। ठीक है, यहां पे आयतन क्या होता है? वॉल्यूम। आयतन क्या होता है? वॉल्यूम क्या होता है?
जितना स्थान घेरता है।
जितना स्थान घेरता है। कोई भी वस्तु जितना स्थान घेरती है वो उसका आयतन कहलाता है। घनत्व, ये आएंगे बार बार अपने धारा वारा जो महासागर पढ़ेंगे उसमें बार बार आयतन घनत्व आयतन घनत्व, तो इसका बिल्कुल कंसेप्ट ध्यान रखना। आयतन तो कोई वस्तु जितना जगह घेर रही है, ठीक। घनत्व
उसमें कणों की आपसी कण कितने पास?
और भी थोड़ी सी मतलब इसको कैसे अपन वो कर सकते हैं बढ़िया परिभाषा को, डेंसिटी जिसको बोलते हैं, घनत्व क्या होता है? द्रव्यमान। ठीक है, देखो आयतन जो घनत्व है ना, इस घनत्व को जो फिजिक्स है वो क्या परिभाषित करती है कि घनत्व बराबर सॉरी द्रव्यमान बटा आयतन, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन, ठीक है। यानी जितनी जो भी जगह है उस जगह में किसी भी वस्तु का कितना द्रव्यमान है वो उसका क्या कहलाएगा? घनत्व। तो इसका मतलब आप ये मान सकते हैं ये दोनों क्या है, एक दूसरे के
प्रोपोर्शनल
उल्टे हैं।
इन
अगर, अगर, अगर घनत्व बढ़ेगा इसका मतलब आयतन कम होगा, आयतन बढ़ेगा भाई ये डायरेक्ट इसके प्रोपोर्शनल है और ये इसके बटा में है, तो लास्ट मान जो आएगा इसका घनत्व का वो तो इन दोनों के रेशियो से आएगा ना। तो अगर ये जैसे बढ़ेगा तो ये कम होगा, ये कम होगा तो ये अपने आप ही कम हो गया, है ना। तो इसका मतलब ये है कि अगर मान लो ये दो पानी की बोतलें सेम है, ठीक, आयतन तो बराबर है, ठीक, इस पानी के अं-, इस बोतल के अंदर पानी भर दिया, इसमें शहद भर दिया, तो डेंसिटी किसकी ज्यादा होगी? शहद वाले की होगी। तो कुल मिलाकर आप इतना ध्यान रखना कि जितना भी जो द्रव्यमान, जितना भी जो आयतन है उसमें किसी भी वस्तु का द्रव्यमान कितना है वो उसका क्या कहलाएगा? घनत्व। लेकिन दोनों में जो संबंध होगा आयतन और घनत्व में उल्टा होगा, ठीक है। घनत्व अधिक है इसका मतलब सीधा सीधा किसको बता रहा है वो?
द्रव्यमान
द्रव्यमान, मानी भारी कण था। कैसा कण था? भारी। ऊर्जा भी क्या है? अधिक है। ऊर्जा अधिक है, भारी भी बहुत है और जगह भी बहुत कम घेर रहा है, बहुत कॉम्पैक्ट है इसका मतलब। तो इनमें अत्यधिक ऊर्जा के कारण ये जो भी मूल कण थे इस ब्रह्मांड के निर्माण करने वाले, इनमें आपस में क्या हुई? टक्कर हुई। और ये जो टक्कर थी ना, इस टक्कर को ही किसका दर्जा दिया गया? महाविस्फोट का दर्जा दिया गया। ये जो महाविस्फोट हुआ उसके बाद में ये जो भी आपका ब्रह्मांड का भाग था उसमें धीरे-धीरे क्या हुआ? विस्तार हुआ। जैसे ये महाविस्फोट हुआ उस समय जो विस्फोट हुआ उसके दौरान इतना तापमान बना कि वायुमंडल में जो गैसें थी, जो चारों तरफ गैसें थी, उनमें आपस में क्या हुआ, जो उनके नाभिक थे वो आपस में जुड़े और यहाँ पर किसका निर्माण शुरू हुआ? हाइड्रोजन से हीलियम का। हाइड्रोजन से हीलियम का निर्माण शुरू हुआ तो किसका निर्माण प्रारंभ हुआ? तारों का। तारों की लगातार संख्या बढ़ती गई। तारे किसमें आ गए? समूह के रूप में। तारों का समूह क्या कहला दिया? गैलेक्सी। ये जो गैलेक्सी थी इनकी संख्या बढ़ती गई और बढ़कर के गैलेक्सी जो समूह बनाई उसके रूप में फिर किसका निर्माण हुआ? पूरे ब्रह्मांड का। और इस पूरी प्रक्रिया में अब तक 13.7 अरब वर्ष तो लग चुके और लगातार इसका विस्तार क्या है? जारी है। ये निर्माण का प्रक्रम कौन बता रहा है? जॉर्ज लेमेंटियर। इसने बता दिया, परंतु ये क्या बात सही है? तो इसका प्रायोगिक सत्यापन, प्रैक्टिकल प्रूफ भी दे दिया गया।
दो हज़ार।
2012-13 में दे दिया था, परंतु अभी चल ही रही है इस पे बहस अभी तक। अभी तो इसका फाइनल नहीं माना गया है कि ये सत्य है गलत है, वो अभी रिसर्च है, लेकिन हाँ ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसको प्रमाणित कर दिया गया। हाँ बोलो।
एक दिन न्यूज़पेपर में आया था कि
हाँ हाँ मुझे पता है, मैं जो बात कर रहा हूँ वो समझें आप। मेरा कहने का मतलब यह है कि इसको तेरह में ही प्रमाणित कर दिया, तेरह में इसको प्रमाणित कर दिया गया। और जो हिग्स बोसोन नाम का जो पार्टिकल था उसको पूरी तरह से कह दिया कि भाई सबसे छोटा जो गॉड पार्टिकल जो है पूरे ब्रह्मांड का वो कौन है, हिग्स बोसोन है, ठीक। लेकिन उसके बाद में फिर और कोई रिसर्च हुई, उसमें ऐसा मतलब उथल पुथल चल रहा है, वो ऐसा नहीं है कि मतलब इसको पूरी तरह से अभी आप अपनी डिस्कवरी में जोड़ नहीं सकते हो कि भाई ये प्रमाणित कर दिया।
एक प्रयोग चल रहा है सर कहीं सौ मीटर अंदर ज़मीन में।
वो प्रयोग भी सुनो आप, देखिए उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसका जो प्रायोगिक सत्यापन था, उन्नीस सौ अट्ठानवे में फ्रांस और स्विट्जरलैंड यूरोप के दो देश हैं, जब अपन बात करेंगे उस दौरान जब यूरोप के मैप को आप देखोगे तो सबसे नीचे है स्पेन और इसी के साथ में पुर्तगाल है।
सौ से ज़्यादा लोग।
जब स्पेन के ऊपर चलते हैं तो बड़ा सा देश आता है कौन सा, फ्रांस। फ्रांस के बाद में इधर तो इटली आ जाएगा, इस फ्रांस के साथ में छोटा सा देश जुड़ा हुआ है कौन सा, स्विट्जरलैंड, और फिर उसके ऊपर आ जाएगा कौन सा देश, जर्मनी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस फ्रांस और स्विट्जरलैंड की सीमा के ऊपर एक भूमिगत सुरंग बनाई गई थी। उस भूमिगत सुरंग को 2008 में तैयार कर दिया गया था, ठीक है। इसमें यह प्रमाणित करना था कि वास्तव में बिग बैंग ने जो सिद्धांत दिया, बिग बैंग सिद्धांत जो था वो सही था या नहीं था, वास्तव में जो गॉड पार्टिकल है वो हिग्स बोसोन है या नहीं है। एक्चुअल में ये जो प्रयोग कर रहे थे उसमें एक जर्मनी के विद्वान थे हिग्स, ये मतलब जिसको मैं कहूँ कि इसका एक मुखिया था इस पूरे प्रयोग का, और भारत के एक वैज्ञानिक थे बोस, इन्होंने 1920 में ही ये कह दिया था कि कोई ना कोई बहुत सबसे सूक्ष्म पार्टिकल है पूरे ब्रह्मांड का। तो वो इतने समय पहले कह दिया था, तो उसकी याद में ये जो मूल पार्टिकल, जो सबसे छोटा पार्टिकल या जो गोल्ड पार्टिकल जिसको कह रहे हैं, उसको क्या नाम दिया, हिग्स बोसोन, ठीक है। तो ये नाम तो दे दिया इसको कि भाई कोई ना कोई पार्टिकल जो है वो क्या है, हिग्स बोसोन होगा, पर प्रमाणित करना है अब आपको। उसके लिए इन्होंने क्या करा, ये फ्रांस और स्विट्जरलैंड की सीमा के अंदर एक अंडरग्राउंड क्या बनाई इन्होंने, एक सुरंग बनाई थी। उस सुरंग की जो चारों तरफ का जो आवरण था वो बहुत अधिक तापरोधी बनाया गया कि अगर अत्यधिक तापमान भी हो जाए तो वो ब्लास्ट ना हो पाए। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ऊर्जा का जो स्तर आएगा वो बहुत अधिक आएगा। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि सुरंग के दोनों तरफ से हाइड्रोजन गैस जो थी उसका रिसाव करना था, और उसके रिसाव के बाद में उनमें आपस में इतना वेग हो कि दोनों तरफ से जैसे हाइड्रोजन आए और जो ही उसमें आपस में क्या हो टक्कर, तो उस टक्कर को किसके समान, उस महाविस्फोट के समान। अगर उस दौरान ऐसी घटना हुई, तारों का निर्माण प्रारंभ होता है, तब तो ये बात ठीक थी, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर ये ऐसी घटना नहीं हुई थी। 2008 में ये प्रयोगशाला तैयार हो गई थी, लेकिन इसमें एक तरफ से जैसे रिसाव किया था तो उस दौरान इसमें कोई प्रैक्टिकली कोई डिमेरिट आ गई थी, कोई खामी आई थी, तो इस प्रयोग को स्थगित कर दिया था। उसके बाद 2012-13 के अंदर ये पुनः प्रयोग किया गया और इसका सत्यापन किया गया और उसी समय घोषित कर दिया कि जो गॉड पार्टिकल है वो कौन है, हिग्स बोसोन है। पूरा न्यूज़पेपर्स में भी चल गया था और सब कुछ था। उसके बाद में कुछ और रिसर्चेज आई जिस पे अभी भी वो मामला भी चल ही रहा है। तो ये ऐसा कुछ मामला था। कुल मिलाकर यहाँ पर आपको तीन चीजें याद रखनी है सिर्फ, जो आपके काम आएंगी। ब्रह्मांड क्या है, गैलेक्सी का समूह है। उद्भव कितने समय पहले हुआ, लगभग 13.7 अरब वर्ष पहले हुआ। पृथ्वी का निकटतम तारा कौन है, सूर्य है, जिसकी उत्पत्ति लगभग कितने साल पहले हुई, साढ़े पांच अरब वर्ष साल पहले।
पाँच पॉइंट पाँच।
और पृथ्वी की उत्पत्ति कितने साल पहले, 4.6 या साढ़े चार अरब वर्ष पूर्व।
साढ़े चार चार पॉइंट चार।
ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है, इसके अलावा आपको कुछ भी काम नहीं आएगा, क्योंकि ये करंट की घटनाएं ये बदलती रहेंगी। जैसे ही कुछ बदलता है तो उस चीज़ को आप ऐड भी कर लेना, बाकी डायरेक्टली आपसे इसमें कुछ नहीं पूछा जाए। ठीक, लिख लो इनको तीनों चीज़ों को,
सर पीछे वाली स्लाइड कर दो। और हाँ सर।
मैं लिखवा रहा हूँ ये तो आप लिख लो इनको। <clears throat> नीचे लिखना तो ब्रह्मांड की उत्पत्ति, ब्रह्मांड की उत्पत्ति, ओरिजिन ऑफ कॉस्मोस, ब्रह्मांड की उत्पत्ति। इसमें लिखना <clears throat> ब्रह्मांड, ब्रह्मांड गैलेक्सी का समूह है जिसमें, जिसमें लगभग 10 की घात 11 गैलेक्सी मानी गई हैं।
नीचे लिखना, गैलेक्सी, गैलेक्सी तारों का समूह है। तथा प्रत्येक गैलेक्सी में तथा प्रत्येक गैलेक्सी में तारों की संख्या भी लगभग दस की घात ग्यारह मानी गई। नीचे लिखना, ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सर्वमान्य सिद्धांत, जो यूनिवर्सल थ्योरी रही है इसकी, ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग सिद्धांत या महाविस्फोटक सिद्धांत माना गया है। ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सर्वमान्य सिद्धांत महाविस्फोटक सिद्धांत माना गया है, जिसका प्रतिपादन जिसका प्रतिपादन जॉर्ज लेमेंटियर द्वारा किया गया। जॉर्ज, जिसका प्रतिपादन मतलब theory given by George Lemaitre, जिसका प्रतिपादन जॉर्ज लेमेंटियर द्वारा किया गया। इसके अनुसार इसके अनुसार ब्रह्मांड की उत्पत्ति लगभग 13.7 अरब वर्ष पूर्व, इसके अनुसार ब्रह्मांड की उत्पत्ति लगभग 13.7 अरब वर्ष पूर्व, सूर्य की उत्पत्ति लगभग 5.5 अरब वर्ष पूर्व। तथा पृथ्वी की उत्पत्ति लगभग 4.6 अरब वर्ष पूर्व हुई। पृथ्वी की उत्पत्ति लगभग 4.6 अरब वर्ष पूर्व हुई।
नीचे लिखना, हेडिंग डाल दो, ग्लोब। ग्लोब। देखो, जैसे कि मैंने कहा, अपन जो वर्ल्ड ज्योग्राफी में पहला टॉपिक लेके चल रहे थे विश्व की भौतिक विशेषताएं, उसमें पहली बात अपने को करनी थी कि क्या है पृथ्वी, कैसे बनी है। जैसा कि मैंने कहा, आप सिर्फ इन दो तीन चीज़ों को ध्यान रख लेना, डायरेक्ट प्रश्न नहीं आता इसमें क्योंकि डायरेक्ट पार्ट भी नहीं है सिलेबस का, पर हाँ जानना था अपने को इसको। हाँ, करंट में कोई घटना इस टाइप की होती है उनको जरूर आप ध्यान रखें। अब बात आई कि हम पृथ्वी का अध्ययन करने के लिए हमने पृथ्वी के एक प्रतिरूप को, एक मॉडल को निर्मित किया, और इस मॉडल का सबसे मुख्य उद्देश्य था कि इसकी सहायता से हम पूरे विश्व की जो भी स्थितियां हैं, जो भी कोई स्थान है वो कहाँ स्थित है उसका पता लगे हमें। उसका पता किसकी सहायता से लगे? कोई भी स्थान कहाँ स्थित है उसकी स्थिति किससे बताएंगे?
मॉडल की उसकी पृथ्वी के प्रतिरूप।
उस पर जो भी प्रतिरूप पर जो अपन ने स्थिति बताई वो किसको आधार मानकर बताई? अक्षांश और देशांतर रेखाओं पर। तो इसका मतलब देखो, आपने जो भी ग्लोब का निर्माण किया है उस ग्लोब के निर्माण का उद्देश्य था किसी स्थान की स्थिति का निर्धारण करना। सबसे पहले चौदह सौ बानवे ईस्वी के अंदर मार्टिन बोहेम नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने पहली ग्लोब का निर्माण किया था। अभी हमारे लिए यहाँ पर जो बेसिक पार्ट शुरू होगा वो यहाँ अक्षांश और देशांतर रेखाओं से आपकी मतलब जो मुद्दे की बात है वो शुरू हो जाएगी। ठीक है, अभी तक सारी इंट्रोडक्टरी बात थी आपके लिए। यहाँ पे जो ग्लोब लिखा है आपने, उस ग्लोब में ग्लोब पृथ्वी का प्रतिरूप है, model of the earth. Globe पृथ्वी का प्रतिरूप है। नीचे लिखना, सर्वप्रथम सर्वप्रथम चौदह सौ बानवे ईस्वी में सर्वप्रथम चौदह सौ बानवे ईस्वी में मार्टिन बोहेम द्वारा ग्लोब का निर्माण किया गया। चौदह सौ बानवे ईस्वी में मार्टिन बोहेम द्वारा ग्लोब का निर्माण किया गया। नीचे लिखना, ग्लोब पर ग्लोब पर विशेष प्रकार के कोणों का निर्धारण किया गया।
एंगल या कोण, कोणों का निर्धारण किया गया, जिन्हें लैटिट्यूड व लॉन्गिट्यूड अक्षांश व देशांतर कहा गया, जिन्हें अक्षांश व देशांतर, लैटिट्यूड व लॉन्गिट्यूड कहा गया। नीचे लिखना, अक्षांश व देशांतर की सहायता से, अक्षांश व देशांतर की सहायता से किसी भी स्थान की स्थिति का निर्धारण किया जाता है। किसी भी स्थान की स्थिति का निर्धारण किया जाता है। नीचे लिखना, इन कोणों को मापने के लिए, इन कोणों को मापने के लिए डिग्री, मिनट व सेकंड इकाइयों का, इन कोणों को मापने के लिए डिग्री, मिनट व सेकंड इकाइयों का उपयोग किया जाता है। नीचे लिखना, एक डिग्री बराबर, डिग्री को रिप्रेजेंट करने का ये सिंबल है, ये मिनट को और ये सेकंड को, ठीक है। एक डिग्री बराबर साठ मिनट, एक मिनट बराबर साठ सेकंड। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं बात करता हूं, जैसे आपसे पूछा जाता है कि राजस्थान कहाँ स्थित है, तो राजस्थान कहाँ स्थित है, तो इसका मतलब सीधी सी बात है कि वो क्या बताना पड़ेगा आपको, राजस्थान के अक्षांश और देशांतर बताने पड़ेंगे। और क्या होते हैं उसकी तो बात करेंगे अपन, लेकिन आप कहोगे साहब राजस्थान की स्थिति है तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट, आगे क्या है क्या नहीं कुछ नहीं पता, अभी सिर्फ डिग्री और मिनट, यानी ये डिग्री रिप्रेजेंट, ये मिनट रिप्रेजेंट करने का तरीका है, यानी ऐसे प्रदर्शित करते हैं इन दोनों को, ठीक है। सेकंड चूंकि बहुत छोटी इकाई है इसलिए अक्सर इसका उपयोग अपन बड़े स्थान के लिए नहीं करते। बहुत छोटे स्थानों को अगर देखना हो तो सेकंड का उपयोग करते हैं, अन्यथा सेकंड का उपयोग नहीं करते हैं। तो आपको ये डिग्री और जो सेकंड है वो अक्षांश और देशांतरों को मापने की क्या है, इकाइयां हैं, ठीक है। नीचे लिखना, हेडिंग डाल के लिखना, अक्षांश रेखाएं, अक्षांश रेखाएं। देखिए अक्षांश रेखाओं की अगर आप बात करोगे, मैंने आपको दो चीजें बताई थी, पहला कक्ष और दूसरा अक्ष, ऑर्बिट और एक्सिस। कक्ष को क्या लिखा था आपने, क्या था कक्ष?
ऑर्बिट सूर्य के चारों ओर लगाते
पथ या रास्ता, पथ या रास्ता। एक्सिस क्या होता है?
खुद की दूरी।
खुद की धुरी। और कुछ? अक्ष को क्या डिफाइन करोगे?
दिए स्थान पर भ्रमण करना।
कोई भी जो गोल भाग है, कोई भी गोल पिंड जो है,
उसके बीच की
उसके केंद्र से किन्हीं भी दो बिंदुओं को जो रेखा मिलाए वो उसका अक्ष कहलाती है, ठीक है।
हाँ।
पृथ्वी की बात कर रहे हो आप, पृथ्वी की बात करो यार, एक मिनट, उस पर कुछ चाबी पड़ी है क्या देखना चेयर पे?
जी।
हाँ ये ठीक है, कोई दिक्कत। ये अर्थ है, ये उत्तरी ध्रुव, ये दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। इस उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को इस ग्लोब की सतह पर जो रेखा मिलाएंगी, सतह की बात कर रहा हूं, उन रेखाओं को तो आप क्या कहते हो? तो उनको तो देशांतर रेखा कहोगे आप। लेकिन केंद्र से इन दोनों को जो रेखा मिलाएगी उसको आप क्या कहोगे? अक्ष कहोगे। मैं यूं कहूं, ये एक गोला है, ये ग्लोब है, ठीक है, है नहीं अपने पास अभी, इसलिए इससे काम चला लो। इस गोले में ये सबसे ऊपर तो सबसे ऊपर का अक्षांश है, ये सबसे नीचे का अक्षांश है, सबसे ऊपर 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, सबसे नीचे 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश है। बात करेंगे अभी अपना अक्षांशों में, ठीक है। <coughs> इस उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को इस सतह पर जो रेखा लेके जा रही है वो तो देशांतर हो गई। लेकिन इसके बीच में से जो जाएगी, यानी अगर मैं यूँ कहूँ कि ये पूरा ग्लोब है और ये पूरा ग्लोब है, तो एक तो हो गया इसका बाहरी भाग और ये बिल्कुल बीचों बीच वाला भाग। तो ये जो बीचों बीच वाली जो रेखा जाएगी उसको आप क्या कहोगे? अक्ष कहोगे। तो ग्लोब के संदर्भ में अक्ष क्या है? तो उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को केंद्र से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहा गया है? अक्ष कहा गया है। आप एक और बात पढ़ते हो कि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, है ना? पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। कितनी झुक रही है? साढ़े तेईस डिग्री। तो इसका क्या मतलब है? तो इसके मतलब के आगे बात करेंगे। अभी सिर्फ इतना ध्यान रखो है क्या, तो ध्यान रखें उत्तरी दक्षिणी ध्रुव को केंद्र से मिलाने वाली रेखा तो अक्ष, और सतह पर मिलाने वाली रेखाएँ देशांतर रेखाएँ, ठीक है ना। इनमें दो अंतर आप ध्यान रखना। अपन किसकी बात कर रहे हैं? अक्षांश रेखाओं की। देखिए अक्षांश रेखाओं के लिए एक भाई ग्लोब तो क्या है, एक मॉडल ही तो है ना भाई। आप सिर्फ क्या कर रहे हो यहां पर, समझने के लिए, अध्ययन करने के लिए परिकल्पना कर रहे हो और उसका निर्माण कर दिया आपने। ये मान लीजिए आपके ग्लोब है, इस ग्लोब की जो तुलना करी वो वास्तविक पृथ्वी से करी गई। ये मान लो सूर्य है, ठीक है, इस सूर्य के चारों तरफ ये मान लीजिए पृथ्वी के क्या कर रही है, चक्कर लगा रही है इस कक्ष के ऊपर। सूर्य क्या है? तारा है। तारे किसके रूप में है? समूह के रूप में, जिसको क्या कह रहे हो, गैलेक्सी कह रहे हो आप, ठीक है। तो इसका मतलब जिस गैलेक्सी में हमारा सौरमंडल है उसमें बहुत सारे तारे हैं। तो इसकी कल्पना यूं करी गई कि जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है उस दौरान एक तारा है जिस तारे का नाम था पोलर स्टार या ध्रुव तारा। तो जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है उस दौरान पृथ्वी के साथ ध्रुव तारा जिस बिंदु के ऊपर 90 डिग्री का कोण बनाता है उस बिंदु को ग्लोब की सतह पर किस रूप में निर्धारित किया? 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश के रूप में, जिसको आपने क्या नाम दिया? उत्तरी ध्रुव, नॉर्थ पोल। तो नॉर्थ पोल का निर्धारण करने के लिए किसकी मदद ली गई थी? ध्रुव तारे की। जैसे ध्रुव तारा है वैसे ही इस गैलेक्सी में एक और तारा था, उस तारे का नाम था, मैं इसके बजाय ऊपर लिख देता हूं, वो था साउदर्न क्रॉस स्टार। ये जो साउदर्न क्रॉस स्टार था ये जिस बिंदु के साथ में 90 डिग्री का कोण बना रहा है उस कोण को इस ग्लोब के ऊपर निर्धारित किया गया किसके रूप में? 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश, या इसको नाम दिया साउथ पोल, दक्षिणी ध्रुव। यानी उत्तरी ध्रुव किसकी मदद से? ध्रुव तारे की मदद से निर्धारित हुआ। दक्षिणी ध्रुव साउदर्न क्रॉस तारे की मदद से। उत्तरी ध्रुव क्या है? तो 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश। और दक्षिणी ध्रुव क्या है? तो 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश। ठीक, अब इन तारों से जैसे जैसे कोणीय मान घटता गया तो वो 90, 89 और ये घटता घटता बीच में कौन आ गया? ज़ीरो डिग्री। तो बीचों बीच में जो एंगल बना वो तो कितना बन गया? ज़ीरो डिग्री। इसके ऊपर आप जब जाते गए तो कहाँ तक आ गए? 90 डिग्री तक। कहाँ तक आ गए? 90 डिग्री तक। सेम टू सेम ज़ीरो से कहाँ तक चले गए? 90 डिग्री तक। और ये ज़ीरो से 90 और ये ज़ीरो से 90, जो कोणीय मान ज़ीरो डिग्री के ऊपर और नीचे आपने निर्धारित करें उन सारों को आपने क्या कह दिया? अक्षांश कह दिया। ठीक है ना? तो इस प्रकार से ये क्या करे? अक्षांश निर्धारित करे गए। अब इन अक्षांशों से अपने को क्या क्या चीज चाहिए? तो आपके लिए बस दो चीज तो यहाँ ध्यान रखनी है कि नॉर्थ और साउथ पोल का निर्धारण किसकी मदद से हुआ था। तो ये तो नॉर्थ पोल का तो आपके ध्रुव तारे से और ये साउदर्न क्रॉस तारे से। ये मैं लास्ट में लिखवा दूंगा आपको। ठीक है, अब अपन ने हेडिंग क्या डाली थी? अक्षांश रेखाएं। इस अक्षांश रेखा में पहली लाइन लिखना, अक्षांश रेखाएं, अक्षांश रेखाएं ग्लोब की सतह पर, अक्षांश रेखाएं ग्लोब की सतह पर पूर्व से पश्चिम में, पूर्व से पश्चिम में खींची जाती हैं तथा उत्तर से दक्षिण की, तथा उत्तर से दक्षिण की स्थिति निर्धारित करती हैं। नीचे लिखना ज़ीरो डिग्री, मैं पहले लिखवा रहा हूं उसके जस्ट बाद एक एक लाइन समझेंगे अपन। ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा के समानांतर पैरेलल, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा के समानांतर खींची गई, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा के समानांतर खींची गई रेखाओं को अक्षांश रेखाएं कहा गया। ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा के समानांतर खींची गई रेखाओं को अक्षांश रेखाएं कहा गया। दूसरी लाइन में लिखना, प्रधान अक्षांश रेखा जो मेजर लैटिट्यूड था, प्रधान अक्षांश रेखा ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा को माना गया। प्रधान अक्षांश रेखा ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा को माना गया, जिसे जिसे विषुवत रेखा या जिसे विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहा गया। फिर नीचे लिखना, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा ग्लोब को, इसी को ओब्लिक करना, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा ग्लोब और ग्लोब को ओब्लिक करना पृथ्वी को, ग्लोब या पृथ्वी, भाई पृथ्वी का ही पार्ट मतलब एक मॉडल हो गया ना, ग्लोब को या पृथ्वी को दो गोलार्धों में विभाजित करती है। गोलार्ध मतलब हेमिस्फीयर, गोले के दो हिस्से, दो गोलार्धों में विभाजित करती है, उत्तरी गोलार्ध व दक्षिणी गोलार्ध, northern hemisphere and southern hemisphere, उत्तरी गोलार्ध व दक्षिणी गोलार्ध। नीचे लिखना, यूँ लिखना जैसे मैं लिखूं, अक्षांश रेखाएँ बराबर करके लिखना। पहला पॉइंट संख्या, संख्या में लिखना कुल अक्षांश, कुल अक्षांश रेखाएँ, कुल अक्षांशीय वृत्त। कुल अक्षांश में लिखना 180, कुल अक्षांश रेखाओं में लिखना 179 और वृत्त में लिखना है 181। कुल अक्षांश 180, एक सौ उन्यासी, एक सौ इक्यासी। क्या मतलब इनका, सबकी बात करते हैं अपन, ठीक है। जैसे ये अक्षांश रेखाओं में पहला बिंदु क्या लिखा आपने, संख्या। इसी में दूसरा बिंदु लिखना बीच की दूरी, बीच की दूरी, इसके आगे लिखना, अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग समान होती है। अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग समान होती है। ब्रैकेट में लिखना, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर, यानी इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाओगे आप, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर, ब्रैकेट में लिखना इस चीज को, यह भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर यह बढ़ती जाती है, परंतु बढ़ती बहुत कम है, इसलिए इसको लगभग क्या माना गया है, समान। परंतु फिर भी इस टाइप का कोई क्लोज डाल दे कि भाई सबसे ज्यादा कहाँ रहती है या सबसे कम कहाँ रहती है दो अक्षांशों के बीच में दूरी, तो ध्यान रखना सबसे ज्यादा कहाँ होगी, पोल्स के ऊपर। ठीक है, अपने लाइन लिखी थी कि दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग समान होती है, ब्रैकेट में लिख दिया बढ़ती जाती है, और ब्रैकेट बंद करके आगे लिखना जिसका मान, जिसका मान 111 किलोमीटर है। भूमध्य रेखा पर तो ये एक सौ ग्या-, एक सौ दस पॉइंट पाँच के आसपास है और पोल्स पर जाकर 111.3 किलोमीटर लगभग हो जाती है, तो एवरेज लगभग कितना माना गया इसको, 111 किलोमीटर। <coughs> दो बिंदु लिखे, संख्या, बीच की दूरी, तीसरा बिंदु लिखना, एक मिनट एक मिनट, एक लाइन और लिखना नीचे इसमें, एक लाइन और लिखना। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को कटिबंध जोन, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को कटिबंध या जोन कहा जाता है। तीसरा लिखना लंबाई, लंबाई, यानी पहला बिंदु क्या लिखा आपने, संख्या, दूसरा उनके बीच की दूरी, और तीसरा क्या लिख रहे हो, लंबाई। लिखे समस्त अक्षांश रेखाएं लंबाई में असमान होती हैं। समस्त अक्षांश रेखाएं लंबाई में असमान होती हैं। सबसे लंबी, सबसे लंबी अक्षांश रेखा जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है।
जिसकी लंबाई चालीस हजार सतहत्तर किलोमीटर, जिसकी लंबाई चालीस हजार सतहत्तर किलोमीटर होती है। तथा इक्वेटोरियल जो डायमीटर जिसको व्यास बोलते हैं अपन, तथा भूमध्य रेखीय व्यास का मान, तथा भूमध्य रेखीय व्यास का मान बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर तथा भूमध्य रेखीय व्यास का मान बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर होता है। ठीक है, ये तीन बातें करिए आपने पर्टिकुलर अक्षांश रेखाओं की संख्या के लिए, बीच की दूरी के लिए और उनकी लंबाई के लिए। अब जैसे पॉइंटों में लिख रहे थे, लास्ट के पॉइंट में लिखना अब आप, अब मतलब ये जो आपने एक पॉइंट बनाया अक्षांश रेखाएँ, तो ये तो हट गया, अब नीचे के पॉइंट पे लिखना अब आप। अकेली अक्षांश रेखाएँ, अकेली अक्षांश रेखाएँ जलवायु का निर्धारण करती हैं, क्लाइमेट डिटरमाइन करती हैं ये। अकेली अक्षांश रेखाएँ जलवायु का निर्धारण करती हैं। देखो दोनों क्या निर्धारित करती हैं? अक्षांश और देशांतर रेखा दोनों क्या निर्धारित करती हैं?
स्थान की
स्थान की स्थिति।
हाँ।
अकेली अक्षांश क्या करेगी?
जलवायु।
जलवायु। अकेली देशांतर समय।
टाइम।
अकेली देशांतर रेखा यानी उसमें अक्षांश की जरूरत नहीं है समय निर्धारण करने में, केवल अक्षांश देशांतर रेखा कर देगी। जलवायु निर्धारण में देशांतर की जरूरत नहीं है, केवल किन से होगा? अक्षांश रेखाओं से होगा। ठीक है ना। ये सारी पॉइंट जो थे वो किन के लिए थे? अक्षांश रेखाओं के लिए। एक एक पॉइंट को आओ आप। पहली लाइन मैंने आपको लिखा कि अक्षांश रेखाएँ क्या है, तो ग्लोब के ऊपर पूर्व से पश्चिम में खींची जाने वाली, भाई अक्षांश रेखा क्या है? जो ग्लोब पर अक्षांशों को मिलाए। अक्षांश क्या है? पर्टिकुलर एक विशेष प्रकार के कोण है जिनका निर्धारण कहां पर हुआ है? ग्लोब पर हुआ है। ठीक, अब आपने कहा कि अक्षांश रेखा कैसे खींची जा रही है? पूर्व से पश्चिम में, और स्थिति कैसे निर्धारित होती है? उत्तर से दक्षिण। एक चीज आप ध्यान रखना, जहां भी दिशाओं की बात आएगी तो ये प्लस सबको पता है। इस प्लस में ऊपर मतलब नॉर्थ, नीचे मतलब जहाँ भी आपके ऊपर और नीचे की बात आएगी, इसका मतलब आप ध्यान रखना उत्तर और दक्षिण। लेकिन जब भी आपको दिशा बतानी होगी तो पर्टिकुलर एक पॉइंट होगा आपके पास, एक निश्चित स्थान होगा, उससे ही ऊपर नीचे आप करोगे। ऐसा नहीं है कि हर जगह ही ऊपर। अभी जैसे मैं बात करूँ आपसे, एक सपोज़ एक एग्जांपल है, मैं यहाँ खड़ा हूँ, इस डायग्राम के हिसाब से मेरा ये हिस्सा क्या है, वेस्ट, और ये वाला ईस्ट। कहाँ से, कहाँ से? एट प्रेजेंट जहाँ मैं खड़ा हूँ, मैंने मेरी स्थिति बदल ली, मैं तो यहाँ गया।
सेंटर सेंटर
अभी मेरे जो पश्चिम में था वो अब कहाँ गया, पूर्व में आ गया। तो अब ध्यान रखना, एक पॉइंट होगा दिशा बताने के लिए आपके पास, उससे ऊपर नीचे मतलब उत्तर दक्षिण, उसके दाएँ बाएँ मतलब पूर्व पश्चिम। तो जहाँ भी दिशा का आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन हो, तुरंत आप इसको ध्यान रखें। और ध्यान भी है, ज़ोर आएगा तुम्हारे पास थोड़ा सा इसको इंप्लीमेंट करने में, इसको अप्लाई करने में, थोड़ा सा एक दो बार करोगे आपके ध्यान रह जाएँगी सारी चीजें। मैंने कहा ये चार दिशाएँ हैं। आप कह रहे हो ग्लोब है, इस ग्लोब के ऊपर ये ज़ीरो डिग्री है, ठीक है। इस ज़ीरो डिग्री को इस ग्लोब की सतह पर जिस रेखा ने मिलाया, उस रेखा को क्या नाम दे रहे हो? ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा नाम दे रहे हो ना। तो मैंने इसको कैसे खींचा? ये तो कौन सी दिशा? पूरा, ये पश्चिम, ये उत्तर, ये दक्षिण। तो अपन ने यूँ करा इसको, तो ये यूँ मतलब पूर्व और पश्चिम, यूँ खींचते इसका मतलब उत्तर और दक्षिण। तो आपने पूर्व से पश्चिम, आपको नहीं सब पश्चिम से पूर्व बोल लूँ तो बोलने में तो बोल दो, लेकिन इसकी जो पर्टिकुलर लैंग्वेज रहेगी वो क्या रहेगी? पूर्व से पश्चिम में खींची जाती है। फिर मान लीजिए ये कितने डिग्री? ज़ीरो डिग्री। सबसे ऊपर कौन सा अक्षांश है? नब्बे डिग्री। सबसे नीचे नब्बे डिग्री, बीच में ज़ीरो डिग्री। एक अक्षांश ज़ीरो डिग्री है, इस अक्षांश को मैं दूसरे रूप में लेता हूँ। मान लीजिए आप कहते हो साहब मेरे तो ग्लोब का मामला नहीं सेट हो रहा, मेरे को नक्शा बना के बताओ एक बार। है ये ग्लोब थी, इसको फाड़ दिया अपन ने, नक्शे के रूप में लिख दिया। तो इस ग्लोब को जब नक्शे के रूप में आप लिखोगे तो ये हो गया, ठीक है। अब इसके आधार पर जैसे आपने इसको फाड़ा तो ये जो बीचों बीच में जाएगी वो कौन है? भूमध्य रेखा है, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा है। तो इसका मतलब ये ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा है, ठीक है। ये मान लो कोई भी एक अक्षांश में मान लेता हूं, एक अक्षांश रेखा मान लीजिए मैं इसको मान रहा हूं बीस डिग्री, ये कौन सी है? 20 डिग्री। ठीक है? अब कोई जगह ऐसी है जो इन दोनों के बीच में है, ये कोई जगह है, ठीक है, ये कोई जगह है जो कहां पर है? इन दोनों के बीच में। अब आपको खींचा, आपने किस दिशा में खींचा इसको? अक्षांश रेखा को किस दिशा में खींच रहे हो? पूर्व से पश्चिम में। अब कोई स्थान इन दो के बीच में है तो ये टोटल कितनी लेंथ होगी? ये लेंथ कौन सी आ रही है आपके पास? ऊपर से नीचे की, यानी उत्तर से दक्षिण की। तो इसका मतलब पूर्व से पश्चिम में तो आप इसको खींच रहे हो और उत्तर से दक्षिण की क्या बताता है? ये स्थिति बताता है। ठीक है, ध्यान रखना इसको। अक्षांश रेखाओं को हमेशा पूर्व से पश्चिम में खींचते हैं और उत्तर से दक्षिण की स्थिति का ये निर्धारण करते हैं। ठीक है ना, पहली लाइन। दूसरी लाइन के लिए आपने क्या लिखा कि जितनी भी जो अक्षांश रेखाएं हैं उन सारी अक्षांश रेखाओं में सबसे प्रमुख या सबसे प्रधान किसको माना गया? भाई मानने वालों ने ज़ीरो डिग्री को माना, कुछ और मानते तो अपन तो वो पढ़ते, माना किसको गया? ज़ीरो डिग्री को माना गया। तो ये ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा ये सबसे प्रमुख मानी गई, सबसे प्रधान मानी गई। और ये चूंकि ग्लोब या पृथ्वी के बीचों बीच में है इसलिए इसको क्या नाम दे दिया? भूमध्य, यानी इक्वेटर या भूमध्य रेखा, और इसी को दूसरा नाम क्या दे दिया? विषुवत रेखा। ठीक है ना। तो भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा सबसे प्रधान अक्षांश रेखा मानी गई है। और ये सबसे प्रधान अक्षांश रेखा पर से यदि मैं इस ग्लोब को यहां से इस ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर से काट दूं तो इस ग्लोब की जो स्थिति आपके सामने आएगी वो क्या आएगी? इसके दो हिस्से हो जाएंगे। मैं ज़ीरो डिग्री पर से यदि अपन इस ग्लोब को दो हिस्सों में बांटें तो इस ग्लोब का एक हिस्सा ये स्थिति आ जाएगी। ठीक है, तो यहां पर एक गोला था, इस एक गोले के कितने हिस्से हो गए? दो। गोले के आधे हिस्से को क्या कहोगे? आधा गोला। आधे गोले को ही अपन क्या बोल दें? अर्ध गोला। और अर्ध गोले को ही गोलार्ध बोल दो, बात तो एक ही ना, गोलार्ध गोले का आधा। अब ये दोनों एक दूसरे के ऊपर नीचे या दाएं बाएं हैं?
ऊपर नीचे।
ऊपर नीचे ना दोनों गोले। भाई अगर मान लो मैं ये कहूं कि एक गोला ये है और एक गोला ये है, ये तो दोनों एक दूसरे क्या हो गए? दाएं बाएं। ये एक दूसरे के ऊपर नीचे। ऊपर नीचे मतलब कौन सी दिशा? उत्तर दक्षिण। दाएं बाएं मतलब पूर्व पश्चिम। तो ये एक दूसरे के उत्तर और दक्षिण में है, तो गोले का आधा हिस्सा जो ऊपर है वो तो कौन सा गोलार्ध? उत्तरी गोलार्ध। नीचे दक्षिणी गोलार्ध। यानी ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा दो गोलार्धों में बांटती है ग्लोब को या पृथ्वी को, जिसमें ऊपर का हिस्सा जो है उत्तरी गोलार्ध है और नीचे का हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध। ठीक, उत्तरी गोलार्ध में जो अक्षांश होंगे उन अक्षांशों को कहा जाता है उत्तरी अक्षांश। उत्तरी गोलार्ध के अक्षांशों को क्या कहोगे? उत्तरी अक्षांश। और दक्षिणी गोलार्ध के अक्षांशों को दक्षिणी अक्षांश। इसका मतलब अक्षांश दो ही प्रकार के होंगे, या तो उत्तरी अक्षांश या तो दक्षिणी अक्षांश। उत्तरी अक्षांश मतलब ज़ीरो से ऊपर के, ज़ीरो से नीचे के। मैंने अभी अभी आपसे एक बात करी थी कि राजस्थान कहाँ है, तो मैंने अक्षांश लिखे थे तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश। वहाँ मैंने नहीं बताया था आपको, अभी मैंने बोला है उत्तरी अक्षांश। अब आपके तुरंत समझ में आ गई कि उत्तरी अक्षांश का मतलब कहाँ है, ये ज़ीरो डिग्री से ऊपर। प्रश्न आया आरएस में कि भारत किन अक्षांशों में है, और भारत के अक्षांश लिख दिए आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट, चारों ऑप्शन सेम। इसके आगे उत्तरी अक्षांश, दक्षिणी अक्षांश, पूर्वी अक्षांश, पश्चिमी अक्षांश। तो दो ऑप्शन तो सिरे से खारिज हो गए कि पूर्वी और पश्चिमी तो अक्षांश होता ही नहीं, या तो किसमें होगा, उत्तर में या फिर दक्षिण में। अब वो जिसमें भी है अपन करेंगे बात उसकी। तो अब भी हमारे लिए बात है कि उत्तरी अक्षांश का मतलब ज़ीरो के ऊपर, दक्षिण मतलब ज़ीरो के नीचे, क्योंकि इन अक्षांशों का निर्धारण ज़ीरो को आधारभूत मान करके किया गया है, इसीलिए अक्षांशों में ज़ीरो डिग्री को शामिल भी नहीं किया जाता। इसी वजह से अक्षांशों की कुल संख्या जो मैंने बताई थी वो कितनी बताई है, 180 बताई है। यानी ज़ीरो डिग्री के ऊपर और नीचे जो कोणीय मान है वो क्या होगा, अक्षांश होगा। तो ज़ीरो डिग्री को उसमें शामिल नहीं करोगे, नहीं करोगे तो ज़ीरो तो ये, फिर एक से लेकर नब्बे तो नब्बे, एक से लेकर नब्बे तो नब्बे, नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी। तो ये जो कुल अक्षांश है उनकी संख्या कितनी होगी, 180। कुल अक्षांश रेखा मैंने कितनी बताई है, एक सौ उन्यासी। एक सौ उन्यासी क्यों? क्योंकि 90 डिग्री जो है ना, 90 डिग्री वो अक्षांश के रूप में तो है लेकिन रेखा नहीं है। तो अक्षांश के रूप में है, रेखा के रूप में नहीं है। तो इसका मतलब जो टोटल भाई, जो टोटल संख्या होगी 90 90 180 और 0 डिग्री, तो टोटल कितने हैं, 180। 180 में दो हटा दो, 90 90 कितने बच गए, 179। तो रेखा कितनी रह गई, 179। और फिर मैंने लिखा अक्षांशीय वृत्त सर्कल, वो कितने, एक सौ इक्यासी। सर्कल में सारे आएँगे, क्यों? क्योंकि एक अक्षांश रेखा जो आती है ना वो पूरे के पूरे किस पर आती है, सतह पर आती है। आप कहोगे साहब ये वृत्त कैसे बनेगा?
तो एक पॉइंट जो होता है ना, एक पॉइंट वो भी हमेशा बिना रेडियस का क्या होता है, सर्कल होता है। इसलिए परिधि मतलब सॉरी वृत्त के अंदर, वृत्त के अंदर जितने भी टोटल नंबर है 181 उनको शामिल करोगे। कोण में जीरो डिग्री के उत्तर और दक्षिण में जो भी कोणीय मान आ रहा है उसको अक्षांश जिसमें जीरो डिग्री शामिल नहीं करोगे तो कितने रह गए 180। रेखा में उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को शामिल नहीं करोगे तो कितने रह गए एक सौ उन्यासी। तो कुल अक्षांश कितने 180। अक्षांश रेखा कितनी एक सौ उन्यासी और कुल अक्षांशीय वृत्त कितने तो वो एक सौ इक्यासी। ठीक है ना। तो ये दो प्रकार के अक्षांश हो गए, कौन से कौन से, उत्तरी और दक्षिण। फिर आपने लिखा कि अक्षांश रेखाओं की संख्या, संख्या के लिए अपन ने तीनों की बात कर ली। दूसरे नंबर पर मैंने लिखा अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी। अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी की आप बात करोगे ना तो इस दूरी के अंदर जैसा कि अपन बात कर रहे हैं कि ये जीरो डिग्री है, तो इस जीरो डिग्री के जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे तो इन अक्षांश, मान लो ये जीरो डिग्री, ये एक डिग्री, ये दो डिग्री, ऐसे ऊपर चल रहे हैं अपन, तो इनके बीच में ये जो डिस्टेंस आती है ना, इस डिस्टेंस को किस नाम से जानते हैं अपन, जोन या कटिबंध के नाम से। और ये जो दूरी है ये लगभग लगभग सारों के बीच में समान है, जिसका मान आपने कितना बताया 111 किलोमीटर। लेकिन वास्तविकता मैंने ये भी बताई आपको कि जैसे जैसे भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ जाएंगे तो ये स्लाइटली बढ़ती जाती है। जैसा कि जीरो और एक के बीच में इसका मान है 110.5 किलोमीटर और लास्ट में 111.3 किलोमीटर। तो ये थोड़ा सा परिवर्तन आता है, परंतु बहुत कम परिवर्तन है ये, इसलिए इसको लगभग क्या माना गया है, समान। फिर तीसरे नंबर पर क्या लिखा, इनकी लंबाई। लंबाई की बात करोगे तो चूंकि जितनी भी अक्षांश रेखाएं अपन ने देखी हैं उसमें सबसे लंबी तो कौन थी, भूमध्य रेखा। और जैसे जैसे आप ऊपर जाते जा रहे हो तो कम होती जा रही है, नब्बे डिग्री तो किस रूप में आ गया, एक बिंदु के रूप में आ गया। तो समस्त अक्षांश रेखाएं लंबाई में असमान है। सबसे लंबी कौन, भूमध्य रेखा। और भूमध्य रेखा की कुल लंबाई वो तो है चालीस हजार सतहत्तर, ठीक है। और फिर लिखा भूमध्य रेखीय व्यास, वो कितना है, बारह सात सौ छप्पन। क्या मतलब,
व्यास मतलब उसके बीच केंद्र में से दूसरे केंद्र की दूरी।
देखो व्यास और लम, कुल लंबाई में जो परिवर्तन है वो समझो आप। तो <clears throat> ये है एक बोतल अपने पास में, यही है मेरे, मैं सब कुछ इसी को मान रहा हूं, है। इस बोतल का ये हिस्सा मान लो ये पूरी की पूरी लंबाई है किसकी, भूमध्य रेखा, यानी यहां ये बीचों बीच में से मैंने काट दिया और ये हिस्सा आपको दिख रहा है। तो ये जो बाहर का पूरा हिस्सा है ये तो पूरी भूमध्य रेखा की लंबाई हो गई।
ठीक है ना? अब मैं इसको एक वृत्त मान लूं, एक सर्कल मान सकता हूं ना, सर्कल मान लूं तो सर्कल जो होगा ना, एक सर्कल, उस सर्कल का ये पूरा हिस्सा है परिधि, तो ये परिधि जो आएगी ना वो तो कुल लंबाई आ जाएगी, और इस परिधि पर किन्हीं भी दो बिंदुओं को केंद्र से जो रेखा मिलाएगी वो उसका व्यास कहलाएगा। ठीक है, ये केंद्र है और ये बिल्कुल बीचों बीच से कौन जा रही है, एक रेखा जा रही है, इसको आप क्या कहोगे, व्यास। अब चूंकि परिधि भूमध्य रेखा मान ली तो ये तो कुल लंबाई कितनी होगी, चालीस हजार सतहत्तर। अब यहां से कोई भी दो बिंदुओं को मिलाने वाली जो रेखा होगी वो उसका व्यास है, जिसकी लंबाई कितनी है, बारह सात सौ छप्पन किलोमीटर। ठीक है, तीनों चीज समझ में आई। अक्षांश रेखाओं की पहली संख्या, तो अक्षांशों में संख्या के रूप में कुल अक्षांश 180, रेखा एक सौ उन्यासी और वृत्त एक सौ इक्यासी, बीच की दूरी लगभग समान और क्या कहलाती है, कटिबंध। लंबाई सबकी असमान, सबसे लंबी भूमध्य रेखा और भूमध्य रेखीय व्यास कितना है, बारह सात सौ छप्पन। फिर लास्ट में मैंने लिखा कि अकेली अक्षांश रेखा क्या करती है, जलवायु का निर्धारण करती है। अब जलवायु का निर्धारण कैसे करती है उसके लिए नीचे हेडिंग डाल दो, जलवायु का निर्धारण। आज तो तुम्हारे पे रहम कर लेता हूँ आज, आज है, देखते हैं कल से चार चार घंटे ले लूंगा मैं। हम्म, बैठने की क्षमता होनी चाहिए तुम्हारी आज ना, पक्का? वेरी गुड।
इंटरेस्ट आता है मजा चलता है।
हाँ आएगा, अभी तो ये क्या बहुत बेसिक चीज चल रही है, पॉइंट पे आने दो, अपना टॉपिक पे आने दो, बहुत इंटरेस्ट आएगा खूब। आप खुद ही कहोगे सर चार ही लोग, तो अपना क्या एक पोर्शन तो पूरा करें। इसमें एक्चुअली क्या, जैसे रिकॉर्डिंग हो जाएगी तो कॉलेजों में फिर वो भी रहेगा कि भाई मतलब यहाँ की क्लास फिर वो आराम से फिर ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी बहुत ज़्यादा। तो कुल मिला के मैंने जो बात करी आज अक्षांश रेखाओं के संदर्भ में, पहली बात करी कहाँ से कहाँ, पूर्व से पश्चिम में खींचते हैं, उत्तर से दक्षिण की स्थिति बताती है। दूसरे नंबर पर प्रधान अक्षांश रेखा किसको माना, जीरो को, जो पूरी ग्लोब को कितने हिस्सों में बांट रही है, दो हिस्सों में, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध के अक्षांश उत्तरी अक्षांश, दक्षिणी गोलार्ध के दक्षिणी अक्षांश। फिर उसके बाद कुल उनकी संख्या, लंबाई, बीच की दूरी पूरी बात कर ली। दोनों क्या करते हैं अक्षांश देशांतर, स्थिति, अकेली अक्षांश क्या करेगी, जलवायु निर्धारण कैसे करेगी, कल बात करते हैं, ठीक है।